नमस्कार दोस्तो बुखे पेट गुजारी राते गोल गप्पे बेचे अब पाकिस्तान के खिलापशा तक किया पारी खेलकर बना है स्टार दोस्तो वो कौन सा खिलाडी है उसके बारे में मैं आपको पुरी जानकारी बताऊंगा लेकिन आप यसस्वी जैस्वाल को पसंद करते हो तो इस यूडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना अब दोस्तो बात करते है कि भारत ने अंडर 19 क्रिकेट 20 वकप मुकाबले में पाकिस्तान को 10 विकेट से करारी हार देकर फाइनल में जगाव बना ली है जहां ग्यानदबाजों ने शांदार प्रदर्शन करते हुए पाकिस्तान को 172 रन पर रोक दिया तो वही बारत की तरफ से ओपनिंग करने वाले यसस्वी जैस्वाल ने 105 रन की शांदार पारी खेली मैन अब्द मैच रहे जैस्वाल के मुतावित उनको ये पारी हमेशा यादगार रहेगी हाला कि जैस्वाल के लिए यहां तक पहुचना आसान नहीं था क्रिकेट के क्षेत्र के संगर्ष करते हुए उन्होंने कई रातों तक बुखे गुजारी है यहां तक कि इस क्षेत्र में कुछ कर दिखाने के लिए उन्होंने गोलगपे भी बेचे है लेकिन इसके बावजुद वह रुके नहीं है और मेहनत करते गए इसी का नतीजा है क उन्होंने आज पाकिस्तान के खिलाप अपनी पारी को यादगार बना दिया यससवी मुंबई के मुस्लिम युनाइटेड कलब के गाड़ के साथ तीन साल तक टेंट में रहा यससवी इससे पहले पेरी में काम करता था जहां उसने बुखे पेट कई राते गुजारी लेकिन वहां से उसे बगा दिया गया यससवी उस वक्त 11 साल का था उसने ये मुश्किल वक्त सिर्फ एक सपने के सहारे काट लिया और वो सपना था एक दिन भारतीय क्रिकेट टीम के लिए खेलना है खेर यह बात रही 6 साल पूरानी लेकिन यह यससवी जैस्वाल 17 साल का हो गया है और वह भारत की अंडर 19 के लिए खेलने के लिए तयार है मुंबई के अंडर 19 कोच 37 समन्त ने यससवी के बारे में बताते हुए कहा कि उसका फोकस और खेल की समझ कमाल की है दो भाईयों में छोटा यससवी उत्तर प्रदेश के भदोही का रहने वाला है उसके पिता वही एक छोटी सी दुकान चलाते है यससवी कम उम्र में ही क्रिकेट का सपना लेकर मुंबई पहुँच गया था उनके पिता के लिए परिवार को पालना मुश्किल हो रहा था इसलिए उन्होंने एत्राज भी नहीं किया मुंबई में यससवी के चाचा का गर इतना बड़ा नहीं था कि वो उसे साथ रख सके चाचा ने मुस्लिम युनाइटेड कलब में अनुरोद किया कि वो यससवी को टेंट में रहने की इजाज़त दे यससवी ने बताया कि इससे पहले कालबा देवी डेरी में काम करता था पूरा दिन क्रिकेट खेलने के बाद मैं थक जाता था और सो जाता था एक दिन उन्होंने मुझे ये कहकर वहां से निकल दिया कि मैं सिर्फ सोता हूँ और काम के उनके कोई मदद नहीं करता अगले तीन साल के लिए वो टेंट में ही यससवी के लिए गर बन गया और पूरी कोशिस यही होती थी कि मुंबई में उनकी संगर से बरी जिन्दगी की बाद माबाप तक नहीं पहुचे अगर उनके परिवार को पता चलता तो क्रिकेट केरियर का वही अंत हो जाता उनके पिता कई बार पैसे बेचते लेकिन वो कभी भी काफी नहीं होते थे राम लिला के समय आजाद मेदान पर यससवी ने गोल गप्पे भी बेचे लेकिन इसके बावजुद कई रातों को उन्हें बुखा सोना पड़ा यससवी ने संगर्ष के दिन याद करते हुए कहा कि राम लिला के समय मेरी अच्छी कमाई हो जाती थी मैं यही दुआ करता हूँ कि मेरी टीम के खिलाडी वहाँ ना आये लेकिन कई खिलाडी वहाँ आ जाते थे मुझे बहुत शर्म आती थी सभी खिलाडी अपने गर से खाना लाते थे और मुझे टेंट से दो समय का खाना मिलता था लेकिन कई बार बुखे भी सोना पड़ता था क्योंकि खुद रोटिया बनानी पड़ती थी दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल आइकन को भी प्रेस कर देना क्योंकि मैं ऐसी क्रिकेट जगत की खबरे लेकर आता रहूंगा